So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं sansera engineering Ltd के बारे में। तो कल इसका IPO लॉन्च हुआ है और कंपनी लिस्टेड हो गई है एनएसई बीएसई में। और एनएसई में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इसने बताया नहीं है, बट जैसा एक्सपेक्ट किया था कि कल ही ये थाउजेंड पार कर देगा, तो उसके हिसाब से देखा जाए तो इसमें अभी भी वो एबिलिटी देखी नहीं गई है कि ये थाउजेंड का जो टारगेट है वो क्रॉस कर दे। इसने आज देखा अगर जाए तो काफ़ी हाई राइज भी नहीं लगा है। तो अगर गाइस अगर बात करें तो कंपनी में अभी भी अगर कंपनी के फंडामेंटल्स देखे जाए, कंपनी के अगर फंडामेंटल्स देखे जाए, टेक्निकल्स अभी तो हम देख नहीं सकते, बट फंडामेंटल्स अगर देखे जाए, कंपनी के जो सीईओ है, ओनर है, हाँ, उनके बारे में हमने कल बात की थी, तो वो सब बातें काफ़ी पॉजिटिव है और कंपनी एक साथ बढ़ती नहीं है, हमें वेट करना होता है, हमें long term के हिसाब से अगर पैसा डालना होता है तो उसके लिए वेट करना होता है। तो भी अच्छा खासा इसमें गेन हुआ है। आ, ओपन हुआ था, अच्छा खासा ओपन हुआ था, हाई भी लगाया था, फिर नीचे आ गया। शायद कईयों ने प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, हो सकता है। और इस स्टॉक जैसे आपने देखा होगा कि हैप्पीएस्ट माइंड का जब IPO लॉन्च हुआ था, हैप्पीएस्ट माइंड जैसे ही ऊपर गया था 300 के समथिंग, 350 के समथिंग गया था, तब सबने प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दिया था और स्टॉक 300 पे आके रुक गया था और काफ़ी दिनों तक वही ट्रेड करता रहा, वही ट्रेड करता रहा। फिर कुछ दिनों बाद, यानी एक महीने बाद, शायद डेढ़ महीने बाद, और जो उसमें रैली हमें देखने को मिली, जो तेज़ी से वो स्टॉक बढ़ा था, तो काफ़ी अच्छा बढ़ा था और अभी उसका नाम चलता है। तो वैसे ही sansera engineering Ltd का ये है नाम गाइस, और ये भी अच्छे खासे रिटर्न्स दे सकता है और अच्छे तरीके से बढ़ सकता है। तो संसेरा के बारे में हम बात करेंगे, और अगर आप इस चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के latest news के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस sansera engineering Ltd, तो जो करंट प्राइस की अगर बात करें, जो करंट प्राइस की अगर बात करें तो आठ सौ अठारह रुपये पर क्लोजिंग दी है। क्लोजिंग इसने दी है आठ सौ अठारह रुपये पर। और वही अगर बात करें रिटर्न्स की, जो बात करें अगर रिटर्न्स की, तो यहाँ पर रिटर्न्स भी इसने दिए हैं छः रुपये पचपन पैसे का, और जीरो पॉइंट इक्यासी परसेंट की ही यहाँ पर तेज़ी हमें देखने को मिल रही है। बढ़ गए बात करें अगर हाई की, तो यहाँ पर अगर देखें तो ओपन इसने किया था आठ सौ ग्यारह रुपये पचास पैसे पर, हाई स्टॉक ने लगाया था आठ सौ इकतालीस रुपये पचानवे पैसे का, लो लगाया था आठ सौ एक रुपये का। तो हाई भी अच्छा खासा इसने लगा दिया था। और आठ सौ ग्यारह रुपये से ओपन हुआ था और जिस जिसने IPO में अगर पैसा इन्वेस्ट किया होगा तो उनके पैसे तो बने ही हो गए। और देखा जाए तो अच्छे खासा इसमें गेन भी हुआ है और मार्केट कैप तो अभी शो नहीं कर रहा है, ऐसा भी डिक्लेयर नहीं किया है कंपनी ने। बट बात करें अगर रेजिस्टेंस लेवल की, रेजिस्टेंस लेवल की अगर मैं बात करूँ फर्स्ट रेजिस्टेंस की तो आठ सौ चालीस रुपये तक का है और सेकेंड रेजिस्टेंस की अगर मैं बात करूँ तो आठ सौ इकसठ रुपये का है और थर्ड रेजिस्टेंस की बात की जाए तो एटी एट आप देख सकते हो आठ सौ अस्सी रुपये पचानवे पैसे का। तो ए रेजिस्टेंस लेवल को देखकर आप पॉजिटिव उसमें रह सकते हो। बस सपोर्ट लेवल अगर देखे जाए तो सात सौ निन्यानवे का जो फर्स्ट सपोर्ट लेवल है और सेकंड सपोर्ट लेवल की अगर मैं बात करूँ तो सात सौ उनासी का है। थर्ड सपोर्ट लेवल की अगर मैं बात करूँ तो सात सौ अट्ठावन का है। तो गाइस इसके बाद अगर बात करें एक न्यूज़ है तो न्यूज़ मैं बताने वाला हूँ, आप देख सकते हो यहाँ पर जो न्यूज़ आई है। हाँ तो गाइस यहाँ पर कुछ ना कुछ पॉजिटिव अभी हमें न्यूज़ आती रहेगी और वही हम देखेंगे कि यहाँ पर बल्क डील की गई है, जो काफ़ी ज़्यादा शेयर यहाँ पर उठाए गए हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर बल्क डील की गई है। किसने शेयर्स खरीदे तो हम वही बारे में डिस्कस करने वाले हैं। तो Nomura Plutus Wealth I I F L and Abu Dhabi Investment pick five percent stake in Sansera Engineering. जो नोमुरा प्लूटस वेल्थ है, आई I F L है एंड अबू धाबी इन्वेस्टमेंट ने यहाँ पर लगभग पाँच परसेंट के स्टेक उठाए हैं sansera engineering IPO के। और यहाँ पर अगर मैं पूरा पढ़ूँ, Sansera share price settled at आठ सौ अठारह, eight hundred and eighteen point fifty five with gain of ten point zero two percent against the issue price of seven hundred and forty four rupees and traded with volumes over one point two five crore equity shares on the NSE. तो एक पॉइंट पच्चीस करोड़ इक्विटी शेयर्स के साथ एनएसई में स्टॉक उतरा है। वही अगर बात करें witness significant of buying its listing day September 24 at the versus and this could be one of the reason behind a better than expected listing premium as well as as well as closing for the cock stock. तो अच्छा खासा इसने जो उम्मीद थी उम्मीद से अच्छा इसने परफॉर्मेंस बताया है। Nomura Plutus Wealth and Management I F L Abu Dhabi Investment Authority picked in total 4.77% equity stake in the auto ancillary company through open market transaction. तो काफ़ी तगड़े शेयर्स इसमें उठाए गए हैं। लगभग आप देख सकते हो further I F L mutual fund bought अब देख सकते हो यहाँ पर चार लाख सत्तर हज़ार आठ सौ नौ इक्विटी शेयर्स खरीदे गए हैं आठ सौ बीस के प्राइस पे। और वही I F L asset management purchase three point ninety seven lakh shares, तो three point ninety seven lakh shares खरीदे गए हैं आठ सौ अठारह के प्राइस पे। Among this above buyers Abu Dhabi investment authority stable had acquired, अब देख सकते हो चार लाख तीस हज़ार इक्विटी शेयर्स खरीदे गए। तो बाइंग तो इसमें काफ़ी तगड़ी हुई है गाइस, भले ही स्टॉक ज़्यादा हमें बढ़ा नहीं हो, पर जो बाइंग है, जो बाइंग हमें देखने को मिल रही है वो काफ़ी तगड़ी हमें देखने को मिल रही है, जिसमें स्टॉक पर काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता हुआ हमें दिख सकता है। उस स्टॉक में काफ़ी हाई राइज हमें लगते हुए नज़र आ सकता है आने वाले टाइम में भी। वही अगर बात करें कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के हिसाब से, तो यहाँ पर जो 77% बाइंग की जो कॉल है वो 77% तक है, और जो सेलिंग की कॉल हमें देखने को मिल रही है वो 15% है, लगभग 15% के आसपास है। और वही अगर बात करें होल्डिंग की तो 8% के आसपास है, 8% यहाँ पर होल्डिंग के लिए रखा गया है। तो जो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर्स हैं वो 818 के प्राइस पे ख़रीद रहा है, कोई 820 के प्राइस पे ख़रीद रहा है। तो हमें, हमने तो काफ़ी लोअर प्राइस पे ख़रीदे हैं, तो हमें भी ये पॉजिटिव नज़र आ रहा है गाइस। और वही अगर बात की जाए कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की, तो यहाँ पर 77% तक की बाइंग भी काफ़ी पॉजिटिव है। 50% तो इतना ज़्यादा सेल यहाँ पर है नहीं, बट 8% की जो होल्डिंग है वो भी काफ़ी पॉजिटिव है। और जहाँ पर इनकी बात की जाए, इनकी बात की जाए तो चार लाख तीस हज़ार शेयर जो अबू धाबी है, जो अबू धाबी है दुबई के द्वारा जो ख़रीदे गए हैं वो है। और जो I F L है उन्होंने लगभग three point ninety seven lakh share share खरीदे थे, नाइन्टी सेवन लाख शेयर खरीदे गए हैं आठ सौ अठारह के प्राइस पर। वही बात की जाए तो चार लाख यहाँ पर देखें तो चार लाख की, चार लाख से भी ज़्यादा आप देख सकते हो चार लाख सत्तर हज़ार आठ सौ नौ और जो इक्विटी शेयर्स है, इक्विटी शेयर्स की बाइंग की गई है लगभग आठ सौ बीस पॉइंट ज़ीरो नाइन पर शेयर्स के प्राइस पे बाइंग की गई है। वही काफ़ी पॉजिटिव यहाँ पर हम नज़र आ रहे हैं गाइस, भले ही। और नोमुरा फंड आयरलैंड की अगर मैं बात कर लूँ तो उन्होंने लगभग छः लाख के समथिंग शेयर्स खरीदे गए हैं। तो बाइंग काफ़ी तगड़ी की गई है गाइस, बाइंग काफ़ी तगड़ी की गई है। और long term के हिसाब से अभी भी खरीदना चाहते हो तो बिल्कुल आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि शेयर्स काफ़ी हाई राइस लगाने वाला है, क्योंकि इसमें स्ट्रांगली तरीके से बाइंग की गई है। क्यों मैं बोल रहा हूँ कि, कि स्ट्रॉन्ग तरीके से बाइंग जो इसमें की गई है वो काफ़ी तगड़ी हमें देखने को मिल रही है। सो गाइस, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना इस वीडियो को। Thank you.